हेलो दोस्तों, मैं हूं अजीत। आज मैं आपको पहले इसके डाउन पेमेंट के बारे में बताने वाला हूं ola s1 air के, जो इसका अगर आप डाउन पेमेंट तीस हज़ार सात सौ चौंसठ रुपये करते हैं तो लोन अमाउंट आपका बनेगा निन्यानवे हज़ार आठ सौ इक्यानवे रुपये का। अगर आप इसे छत्तीस मंथ का करते हैं दोस्तों तो बैंक जो इंटरेस्ट लेता है वो बारह परसेंट का आपका इंटरेस्ट लगेगा, क्योंकि दोस्तों आप कम डाउन पेमेंट करेंगे तो बारह परसेंट का इंटरेस्ट लगने वाला है। अगर बात करें इसके टोटल अमाउंट की तो डाउन पेमेंट छोड़ कर के तो एक लाख छाछठ हज़ार छः सौ अट्ठाईस रुपये होगा। पर मंथ का जो ई एम आई आएगा तीन हज़ार सात सौ चौहत्तर रुपये पर मंथ आपको ई एम आई पे करना होगा। अगर बात करेंगे इसके प्राइस की तो मैं आपको इसकी डिटेल से प्राइस बता देता हूँ। अगर इसका एक शोरूम प्राइस देखेंगे तो एक लाख उन्नीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये है। अगर बात करेंगे इसके इंश्योरेंस की तो इसमें आपको छः हज़ार दो सौ नवासी रुपये आपको इंश्योरेंस लगेगा। हैंडलिंग चार्ज आपको तीन हज़ार तीन सौ अट्ठासी रुपये, आर टी ओ चार्ज और अदर्स चार्ज लेकर आपको नौ सौ उन्यासी रुपये लगने वाले हैं। बात करें इसके ऑन रोड प्राइस जो कि दिल्ली का है, एक लाख तीस हज़ार छः सौ पचपन रुपये आपको ऑन रोड प्राइस दिल्ली में आपको देखने को मिल जाएगा। यह है जो इसका मिरर है, आपको फाइबर में इसका मिरर देखने को मिल जाता है। बात करें इसके हेडलाइट की तो इसमें आपको एलईडी लाइट देखने को मिलेंगे और इसका जो टी लाइट है वो भी आपको एलईडी ही देखने को मिलेंगे। इसमें आपको चार्जिंग पोर्ट जो है आपको पीछे देखने को मिलेगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं ola s1 air लिखा गया है। वहीं आप खोलेंगे तो ये जो मोबाइल से खुलेगा दोस्तों, यहाँ पर चार्जिंग पोर्ट देखने को मिल जाता है। मीटर की बात करें तो कुछ इतना आपको मीटर देखने को मिल जाता है डिजिटल मीटर के साथ, जो कि आपको नाइन इंच का डिस्प्ले इसमें आपको देखने को मिल जाएंगे। लेफ्ट साइड हैंडल की बात करें तो कुछ इस प्रकार से इसका स्विच देखने को मिल जाता है, टर्निंग इंडिकेटर, राइट इंडिकेटर और राइट साइड में आपको कुछ इस प्रकार से देखने को मिल जाएंगे, जो कि स्टार्ट बटन, और इसमें आपको लीवर ब्रेक देखने को मिल जाता है दोस्तों, जो कि आपको दोनों साइड में ही आपको ब्रेक देखने को मिलेंगे, जो कि आपको और कहीं ब्रेक नहीं मिलेंगे। इसमें जो अंडर स्टोरेज दिया गया है जो कि काफ़ी सही है, इसमें आपको काफ़ी अच्छा खासा स्टोरेज देखने को मिल जाता है। सामने की तरफ आपको हुक देखने को मिल जाएगा लगेज के लिए, और जो सामने स्टोरेज है आप देख सकते हैं, थोड़ा सा मोबाइल आप रख सकते हैं, थोड़ा बहुत चाबी भी रख सकते हैं। फुट स्पेस की बात करें तो कुछ इतना फुट स्पेस मिल जाता है जो कि सही है। और पैसेंजर फुट रेस्ट आपको कुछ इतना देखने को मिल जाएगा, छोटा सा आपको फुट रेस्ट जो कि अंदर चला जाएगा। ये भी साइड स्टैंड आपको अगर हटाएंगे तो भी अंदर चला जाएगा। इंडिकेटर, फ्रंट इंडिकेटर देखने को मिल जाता है जो कि काफ़ी पतले में होता है, और फ्रंट सस्पेंशन कुछ इस प्रकार से देखने को मिल जाते हैं। इसमें जो ब्रेक दिया गया है सभी आपको ड्रम ब्रेक देखने को मिल जाएंगे, चाहे तो फ्रंट व्हील हो या तो फिर इसमें आपको रियल व्हील हो, दोनों में आपको ड्रम ब्रेक ही देखने को मिलेंगे। जो इसका हैंडल बार है कुछ इतना देखने को मिल जाता है, जो कि काफ़ी अच्छा खासा हैंडल बार देखने को मिल जाता है। जो इसका सीट है आपको सात सौ बानवे एम एम सीट हाइट देखने को मिल जाएंगे। और रही बात दोस्तों इसके मोटर की, तो इसका जो रियर सस्पेंशन है कुछ इतना देखने को मिल जाएगा। मोटर इसमें आपको 2700 वाट मोटर पावर देखने को मिल जाएंगे। इसमें भी आपको ड्रम ब्रेक देखने को मिल जाएंगे। जो इसका रियल इंडिकेटर है कुछ इतना देखने को मिलेगा। और इसका जो चार्जिंग टाइम है आपको पाँच घंटे में फुल चार्ज कर देगा। इसका वेट आपको 108 केजी देखने को मिल जाता है। टॉप स्पीड इसमें आपको 90 किलोमीटर पर आवर्स देखने को मिल जाएंगे।
और
वहीं बात करें इसके राइडिंग रेंज की तो इसमें आपको एक सौ इक्यावन किलोमीटर एक बार चार्ज करने पर देखने को मिल सकता है, जो कि काफ़ी सही है। आप देख सकते हैं इतना रेंज आपका काफ़ी सही देखने को मिल जाएगा। चलिए, अगर हमारी जानकारी आपको अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करिए, अगर अच्छी नहीं लगी तो डिसलाइक भी आप कर सकते हैं। मिलते हैं फिर किसी नए टॉपिक के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, अपना ख्याल रखिए।